Welcome back guys, फिर से आ चुका हूँ धमाकेदार गेम प्ले के साथ। ये pool Rummy होने वाला है छह लोगों का 101 Pool, लेकिन यहाँ पे एक लोग ज्वाइन नहीं किया। कार्ड मेरे को मिल चुका है, देख लेता हूँ कार्ड कैसा मिला है। जोकर तो है, पीओ सीक्वेंस नहीं है। यहाँ पे पीओ सीक्वेंस बन सकता है, नौ का सेट भी बन जाएगा। इनका नौ है, पान का नौ है, हुकुम का नौ। हुकुम का आठ मेरे को मिल चुका है, इसे लेके एक पीओ सीक्वेंस मैंने तैयार कर लिया। अभी यहाँ पे नौ का सेट बना लेता हूँ। चिड़ी का दस गुलाम है, जोकर देके दस गुलाम बेगम कर लिया। इनका दस भी काम आ जाएगा क्योंकि चिड़ी का दस है, इनका दस और एक दस मिल जाने से दस का सेट बना लूंगा। और चिड़ी का दो चार तो है, यहाँ पे सीक्वेंस बना लूंगा। इनका नौ लेके फायदा नहीं होगा, देखता हूँ क्लो देख से क्या मिलता है। इनका तो ये कम आ सकता है, दो का सेट भी बन सकता है। अभी मैं हुकुम का तीन एक्स्ट्रा कार्ड है उसी को ही फेंक देता हूँ, दस कम आ जाएगा। दस मिलने का बहुत ज्यादा चांस है, देखता हूँ क्या होता है। कार्ड तो तैयार हो चुका है, शायद ये मेरे से डिक्लेयर हो जाएगा। देखता हूँ इस बार इसने क्या फेंका। इनका दस इसने फेंका था, मतलब दस को मैं फेंक सकता हूँ। गुलाम लेके क्या करूंगा, बेगम चाहिए मेरे को। इनका एक का, इनका एक का लेके भी कुछ फायदा नहीं है, एक का कोई छोड़ता हूँ। अगर मेरे को चिड़ी का बेगम या फिर चिड़ी का नौ मिल गया तो यहाँ पे दस को डिस्कार्ड कर देंगे। इस बार देखता हूँ क्या फेंकता है। इस बार मेरे को चिड़ी का नौ मिल चुका है, इसे मैं ले लेता हूँ। नौ दस गुलाम, ये भी एक सीक्वेंस तैयार हो गया। जोकर को हटा दिया, अभी इनका दस कुछ काम का नहीं है, उसी को ही छोड़ दिया। अभी मेरे को सिर्फ एक कार्ड चाहिए, एक कार्ड मिल जाने से डिक्लेयर कर दूंगा। यहाँ पे दो का सेट बनने का भी चांस था, लेकिन उससे पहले डिक्लेयर कर चुका है। मैं भी डिक्लेयर करता हूँ। यहाँ से मेरा दो पॉइंट हो चुका है और जो खेल रहा था उसका ट्वेंटी वन हुआ है, किसी का भी ज़्यादा नहीं हुआ। नेक्स्ट डील में देखता हूँ कैसा कार्ड मिलता है। कार्ड मेरे को मिल चुका है, जोकर पहले देखना पड़ेगा। जोकर तो है, पीओ सीक्वेंस नहीं है, लेकिन यहाँ पे पीओ सीक्वेंस बन सकता है, ट्राई कर सकता हूँ। देखता हूँ क्या होता है। यहाँ पे नौ का सेट बन जाएगा, इनका गुलाम बादशाह है, बेगम आ जाने से पीओ सीक्वेंस बन जाएगा। हुकुम का पाँच छः है, सात मिल सकता है और पान का दस गुलाम है। यहाँ पे नौ या फिर बेगम मिल जाने से भी पीओ सीक्वेंस बन जाएगा, मतलब पीओ सीक्वेंस तो तैयार हो जाएगा। लेकिन उससे पहले सब लोगों ने ड्रॉप कर चुका है। अच्छा हुआ मेरे पास पीओ सीक्वेंस नहीं था, खेलता तो कुछ भी हो सकता था। अभी चलता हूँ नेक्स्ट डील की तरफ, देखता हूँ कैसा कार्ड मिलता है। स्टार्ट होने वाला है, देख लेता हूँ कैसा कार्ड मिलता है। अभी सबका पॉइंट देखो, मेरे पास है दो पॉइंट, फोर्टी पॉइंट, फोर्टी वन और एक के पास है ट्वेंटी। इस बार तो कार्ड अच्छा नहीं मिला क्योंकि सिर्फ एक पीओ सीक्वेंस मिला है, हुकुम का दो तीन चार। इसे खेल के फायदा नहीं होगा, इसे मैं ड्रॉप करता हूँ। यहाँ पे सिर्फ दो बंदा खेल रहा था, इसे डिक्लेयर करने के बाद जो खेल रहा था उसका सिर्फ पांच पॉइंट हुआ है, मतलब सबके पास अच्छा कार्ड था। अभी चलता हूँ नेक्स्ट डील की तरफ। नेक्स्ट डील स्टार्ट होने वाला है, देख लेता हूँ कार्ड कैसा मिलता है। किसी के पास भी ज्यादा पॉइंट अभी तक नहीं है। इस बार मेरे को एक जोकर मिला है, साथ साथ पीओ सीक्वेंस भी मिला है। इनका तीन चार पाँच पीओ सीक्वेंस हो गया, इनका नौ गुलाम है, जोकर देके नौ दस गुलाम कर लिया। यहाँ पे नौ का सेट बनने का भी चांस है, इनका नौ है, पान का नौ है, तो फिर यहाँ पे पान का दो नहीं आया, वहाँ पे जोकर देगा। यहाँ पे चार सौ का सीक्वेंस मैंने बना लिया। अभी इसने एक का फेंका है, सिर्फ एक बंदा खेल रहा है मेरे साथ, एक का लेके फायदा नहीं होगा। देखता हूँ क्लो डेक से क्या मिलता है। इनका तीन, इनका तीन तो ऑलरेडी मेरे पास है, फिर भी रहने देता हूँ। अभी मैं पान का नौ को छोड़ देता हूँ, पान का नौ दो है, एक को जाना दिया, लेकिन उसने पान का नौ उठा लिया। ठीक है, कोई बात नहीं। इस बार उसने पान का नौ उठा के चिड़ी का नौ फेंका है, मतलब पान का नौ लेके शायद उसने सीक्वेंस बनाया है। पान का नौ के आसपास पत्ता उसको नहीं देना और मेरे पास भी नहीं है। इनका गुलाम एक्स्ट्रा कार्ड था, उसी को ही छोड़ दिया क्योंकि ज़्यादा पॉइंट रख के फायदा नहीं होगा। अभी भी मेरे पास फिफ्टीन पॉइंट है। उसने पान का नौ मेरे से ही लिया था, फिर से उसने पान का नौ फेंका है। अभी मैं हुकुम का दस को छोड़ देता हूँ। इसे डिक्लेयर करने में टाइम लगेगा क्योंकि मेरे पास टच कार्ड नहीं है। इनका तीन है, चिड़ी का दो है, मतलब चिड़ी का दो एक का रहता या फिर चिड़ी का तीन रहता, फिर भी हो सकता था जल्दी जल्दी। हुकुम का नौ लेके चार तसों का सेट तो बन जाएगा, फिर भी डिक्लेयर नहीं कर पाऊंगा इसलिए नहीं लिया। उसने नौ फेंका है, मेरे को आठ मिल रहा है, उसे रख के क्या करूंगा, उसी को ही फेंक दिया और उठाने का चांस भी नहीं है। इस पर उसने बादशाह फेंका है, बादशाह लेके फायदा नहीं होगा, मेरे को सात मिल चुका है। अभी ये कम आ जाएगा क्योंकि यहाँ पे मैं सात का सेट में बना सकता हूँ। अभी सिर्फ एक कार्ड चाहिए, एक कार्ड मिल जाने से डिक्लेयर कर दूंगा। पाँच पाँच लेके फायदा होगा क्या? पाँच लेके फायदा नहीं होगा, डिक्लेयर नहीं कर पाऊंगा, एक कार्ड तो रह जाएगा। पाँच नहीं लेता हूँ, सिर्फ ऐसा ही मेरे को एक कार्ड चाहिए। लेकिन यहाँ पे नौ मिल चुका है, हुकुम का नौ। यहाँ पे नौ का सेट बना लेता हूँ, तो फिर दो को फेंको, दो को फेंकने से थोड़ा सा पॉइंट कम हो जाएगा, लेकिन मैं एक को फेंकने वाला हूँ क्योंकि दो उसके पास होगा तो फेंक सकता है। उसने पाँच फेंका है, मतलब पान का पत्ता का सीक्वेंस उसने नहीं बनाया। इनका छः, ये क्या हो रहा है आप लोग यहाँ पे देखो, उसने पान का पाँच फेंका था, उसको मैं अगर उठा लेता और एक्का को नहीं छोड़ता तो इस बार डिक्लेयर हो जाता, लेकिन मैं अगर पत्ता उठाऊंगा तो फिर इनका छः मेरे को नहीं मिलता, उसको मिल जाता। Rummy में कुछ भी हो सकता है, कार्ड देख के डिसाइड करना पड़ेगा कि सेट बनाना है या फिर सीक्वेंस। अभी डिक्लेयर हो जाएगा। पान के बाद उसने फेंका था, तीन चार पाँच जोकर को हटा के यहाँ पे मैं और एक सीक्वेंस बना लिया, चिड़ी का साथ एक्स्ट्रा कार्ड है, इसे देख के मैं फिनिश करता हूँ। ठीक है, कोई बात नहीं, इधर उधर करके उसको तो पाता उठाने मैंने नहीं दिया। अभी डिक्लेयर हो चुका है, उसका सिर्फ थर्टीन पॉइंट हुआ है, टोटल उसका हुआ है सेवेंटी थ्री और एक के पास है सिक्सटी वन, एक के पास है फोर्टी फाइव, मेरे पास है ट्वेंटी टू। इस बार मेरे को कार्ड मिल चुका है, देख लेता हूँ कैसा कार्ड मिला है। इस बार कार्ड थोड़ा बहुत अच्छा मिला है, प्योर सीक्वेंस नहीं है लेकिन प्योर सीक्वेंस बन सकता है। हुकुम का एक का भी मिल सकता है, चिड़ी का दस, इनका दस मिल जाने से भी प्योर सीक्वेंस बन जाएगा, नौ का सेट बनने का भी चांस है। लेकिन मेरे को लगता है कि इसे ड्रॉप करना चाहिए, हर बार तो आपको डिक्लेयर करने के लिए पत्ता नहीं देगा, इसे मैं ड्रॉप करता हूँ। और अच्छा हुआ कि इसे मैंने ड्रॉप किया, दो बार पत्ता घूमने के बाद ही इसे डिक्लेयर कर चुका है। अभी देखता हूँ किसका कितना पॉइंट हो रहा है। मेरा तो फोर्टी टू है और एक के पास है seventy four, seventy three, sixty three, सबका पॉइंट आसपास ही है, किसी का ज्यादा नहीं हुआ। मेरा पॉइंट थोड़ा सा कम है फोर्टी टू, मतलब जीतने का बहुत ज्यादा चांस है। लेकिन इस बार मेरे को कार्ड अच्छा नहीं मिला, चिड़ी का छह लेके भी फायदा नहीं हो रहा है, इसे मैं ड्रॉप कहता हूँ, रिस्क नहीं लेना है। और इसे डिक्लेयर करने के बाद दो बंदा यहाँ से आउट हो चुका है। इस डील में दोनों का हुआ है, एक का हुआ है एट्टी, एक का हुआ है फोर्टी सिक्स, दोनों का सौ से ज्यादा हो गया, आउट हो चुका है। अभी मेरे साथ सिर्फ एक बंदा खेल रहा है, उसका पॉइंट है सिक्सटी फाइव, मेरा पॉइंट है सिक्सटी टू, दोनों के आसपास पॉइंट है, दोनों के पास एक एक करके ड्रॉप देने का पॉइंट है। इस बार थोड़ा बहुत कार्ड अच्छा मिला है, प्योर सीक्वेंस नहीं है लेकिन यहाँ पे प्योर सीक्वेंस बन सकता है, चिड़ी का या फिर पान का बैगों आ जाने से प्योर सीक्वेंस बन जाएगा। हुकुम का पांच इसे रखना पड़ेगा। अभी मैं इनका बादशाह को छोड़ देता हूँ, दो इनका बादशाह था और एक को रखना पड़ेगा, बादशाह का सेट बन सकता है, लेकिन उससे पहले ही उसने तो ड्रॉप कर दिया। ठीक है, कोई बात नहीं, अभी उसके पास और ड्रॉप देने का पॉइंट नहीं है, मैं और एक बार ड्रॉप कर सकता हूँ। मेरा पॉइंट है सिक्सटी टू, उसका पॉइंट है एट्टी फाइव।
इस बार देख लेता हूँ कार्ड कैसा मिलता है। जोकर है, प्योर सीक्वेंस नहीं है। अगर उसने मेरा प्योर सीक्वेंस वाला पत्ता फेंकेगा तो मैं इसे खेलूंगा, नहीं तो मैं ड्रॉप कर दूंगा। चिड़का एक्का या फिर चिड़का गुलाम, वो तो ड्रॉप नहीं करेगा क्योंकि ड्रॉप करने से वो आउट हो जाएगा। उसका ऐसा ही 85 पॉइंट है, उसने एक्का फेंका है तो फिर रिस्क नहीं लेना, इसे मैं ड्रॉप करता हूँ। मेरे को और एक चांस मिला है और एक डील बाकी है, उसमें मेरे को डिक्लेयर करना ही पड़ेगा। देख लेता हूँ कार्ड कैसा मिलता है, लेकिन मैं स्प्लिट प्राइस बिल्कुल भी नहीं करना चाहता हूँ। इस बार मेरे को कार्ड अच्छा मिलेगा। एक बार कार्ड अच्छा नहीं मिल रहा है और एक बार मिल रहा है, ऐसा ही चल रहा है, तो फिर इस बार शायद कार्ड अच्छा मिल जाए। इस बार देखता हूँ क्या होता है। जोकर और प्योर सीक्वेंस पहले से ही रहेगा तो अच्छा होगा। प्योर सीक्वेंस भी है और जोकर भी है, इनका एक का दो तीन प्योर सीक्वेंस हो गया। हुकुम का छह सात आठ नहीं है, जोकर देखे छह सात आठ कर लिया। बादशाह का सेट बनने का भी चांस है। देखता हूँ इस बार क्या मिलता है। सात सात लेके फायदा नहीं होगा, हुकुम का सात को ही फेंकता हूँ, हुकुम का सात को फेंका हूँ, आठ मिलने का चांस है। आठ मिल जाने से मेरा एक जोकर फ्री हो सकता है। देख लेता हूँ इस बार उसने गुलाम फेंका है, गुलाम लेके फायदा नहीं होगा। देखता हूँ क्लोज डेक से चिड़ी का आठ, इसे अभी रहने देता हूँ, आठ का सेट बन सकता है। इनका गुलाम एक्स्ट्रा कार्ड था, उसी को ही जाने दिया, लेकिन यहाँ पे इसने इनका गुलाम उठा लेता है। ठीक है, कोई बात नहीं। इस बार देखता हूँ वो क्या फेंकेगा। हुकुम का दस ये नहीं चाहिए, हुकुम का आठ चाहिए था मेरे को। चिड़ी का दस मिला है, ये कम आ सकता है, यहाँ पे आठ नौ दस कर सकता हूँ, लेकिन मैं दस को ही फेंकने वाला हूँ, उठाने का चांस नहीं है। अभी भी बहुत सारा कार्ड मेरे पास एक्स्ट्रा है, एट टू टू पॉइंट है, मतलब अठारह पॉइंट से ज़्यादा हो जाने से मैं आउट हो जाऊंगा। ट्राई करना पड़ेगा कि कम पॉइंट करने का, क्योंकि बहुत टाइम हो गया मेरे को कार्ड नहीं मिल रहा है। इस बार बादशाह को फेंकना पड़ेगा, कार्ड नहीं मिल रहा है, पॉइंट तो कम करना ही पड़ेगा। तो फिर पॉइंट कम कर लूंगा तो वो डिक्लेयर करेगा, फिर भी एक चांस मिलेगा। अभी उसने बादशाह फेंका है, बादशाह लेके क्या फायदा। आठ मेरे को मिल चुका है, पान कार्ड आठ का सेट तैयार कर लिया। अभी बेगम तो झुका है, तो फिर मैं एक्का को फेंकने वाला हूँ। पॉइंट भी कम करना पड़ेगा, एटीन पॉइंट से कम पॉइंट करना पड़ेगा। एक्का को फेंक दिया, बहुत टाइम हो गया, वो डिक्लेयर कर सकता है, पॉइंट पहले से ही कम करना चाहिए। ठीक है, देख लेता हूँ इनका नौ लेके फायदा नहीं हुआ। देखता हूँ क्लोज डेस्क से गुलाम मिल चुका है, एक्का को फेंका हूँ, बेगम तो नहीं आएगा, गुलाम आया है। ठीक है, अभी मैं बादशाह को ही छोड़ देता हूँ, गुलाम को भी फेंकने वाला हूँ। अभी ट्वेंटी टू पॉइंट है, अभी भी एटीन पॉइंट से कम पॉइंट नहीं हुआ। और एक कार्ड चाहिए, एक कार्ड मिल जाने से मेरा एटीन पॉइंट से कम हो जाएगा और डिगलर भी हो सकता है। देख लेता हूँ इस बार उसने क्या फेंकेगा, डिक्लेयर करेगा क्या। बहुत टाइम ले रहा है, शायद डिक्लेयर कर देगा। डिक्लेयर करेगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा। इनका साथ फेंका है, इनका साथ लेके फायदा नहीं होगा। ये क्या हो रहा है, बादशाह गुलाम बहुत सारा मिल रहा है, लेकिन बेगम जोकर है, बेगम एक भी नहीं मिल रहा है। अभी नहीं चाहिए बादशाह, बादशाह ही बार बार मिल रहा है। इनका छः लेके फायदा नहीं हुआ। देखता हूँ क्लोज डेस्क से क्या मिलता है। इनका छः ही मिल चुका है, छः को ही फेंकता हूँ, उसने भी फेंका था, उठाने का चांस नहीं है। अभी उसको कार्ड उठाने नहीं देना है, बहुत टाइम हो गया, शायद उसको सिर्फ एक कार्ड चाहिए। देख लेता हूँ चिड़ी का आठ लेके फायदा नहीं होगा। देखता हूँ क्लोज डेस्क से मेरे को अभी जोकर मिल चुका है, गुलाम को अभी फेंक देता हूँ। अभी सेफ हो चुका हूँ, वो अगर डिक्लेयर करेगा फिर भी और एक डील खेल पाऊंगा। इस बार उसने चिड़ी का साथ फेंका है, ये लेके फायदा नहीं होगा क्योंकि चिड़ी का तीन पाँच है, चार नहीं है। जोकर देके तीन चार पाँच कर लिया, छः रहता तो सात को ले लेता। अभी मेरे को फिर से जोकर मिल चुका है, पान का चार एक्स्ट्रा कार्ड है, इसे देके मैं फिनिश करता हूँ। ये गेम भी बहुत ही अच्छा गया। वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you guys. Game play अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर देना और किसी नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। Thank you, take care.
Yeah.